हलो एब्रीवन वेल्कम टो अवर चैनल लाइफ रेसिपी कॉर्णर मैं हुने रोकमा और आज हम लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही यूनीक रेसिपी जो है दाल और फिश का कॉंबिनेशन और आप अगर इसे अपने घर में ट्राइ करेंगे और सर्फ करेंगे तो मैं गार आज कराई में भून लेंगे इसको में अभी तक वाश नहीं किया हैसको सुखा रखके ही इसे हलका लेना है और जब ये अपना खुशबु छोड़ दे तो हमें गैस आफ कर देना है और इसको थोड़ी देर तक भीगो के रखना है मैंने इसे एक घंटे जैसा भीगो के रखा था तो ये रेसिपी को बनाने के लिए कोई भी फिश ले सकते हैं आप चाहें तो होल फिश ले ले या खाली फिश हेड भी यूज़ कर सकते हैं यहां यहां कड़ाई मेने नमक में अच्छे से लेकर लेकर जामने अर पालट योज़त 이렇게 दूसरी तरफ भी आच्छे से फ्राई कर लेंगे और जब हमारे फिश अच्छे से फ्राई होजाता है हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजी और बेल बटन को फ्रेस कीजी ताकि आपको हमारी लेटिस फीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहें तो बचंवे तेल में हम कुछ तेज पत्तर डाल देंगे और हम इसमें कटेवे प्याज डालके प्याज को गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे तो प्याज हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम यहाँ पे वन टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट आट करके तो आट करके इसको मिला लेंगे और साथी-साथ यहाँ पे एक टेबल स्पून हम healthy powder डालके इसको थोड़ी तेल के लिए भून लेंगे यहाँ में थोड़ा सा पानी आट करके मसाले को भून रहे हों यह मसाला जब घुन गया है, अब हम इसमें 1 टेपल स्पून, कोरियेंडर पाउदर और जीरा पाउडर, तूनो डाल के मिला लेंगे, साती साथ हम इसमें रेड चिली का पाउडर भी डाल देंगे, आप चाहे तो रेड चिली पेस भी डाल सकते हैं, और मसाले को हम अच्छे स साथ से आठ मिनिट तक मसालों के साथ में भूनते रहना है अब हम दाल में नमक डालेंगे स्वादानु साथ और इसको अच्छा से मिक्स करनेंगे अब हम इसमें पानी एड करेंगे यहाँ पे मैंने 500 ग्राम डाल में एक लीटर से उपर पानी डाला है डाल की थिकनेस आप अपने हिसाब से अज़स्ट कर लीजिए चोकि यहाँ पे कुकिंग में भी थोड़ा टाइम लगेगा तो पानी यहाँ पे मैंने थोड़ा और डाल ताकि वह वैपर होके डाल की थिकनेस अज़स्ट कर दें अब हम इसे ढखकर मीडियम लो फ्लेम पर डाल के गल्ले तक पकाएंगे आप चाहें तो एक प्रेशर कुकर में सीटी डाल के भी इसको जल्दी पका सकते हैं तो लगभग 40 मिनट हो गये हैं और हमारा डाल जो है व और 5-7 मिनट पकने देना हैं 5-7 मिनट बात देखिए डाल की तिकनस यह है अब हम इसमें थोड़ी से हरे मिर्च अट कर रहे हैं नमक टेस्ट करके आप अगर कम जादा हो तो अट कर लेजिए और यहां पर मैं भूना हुआ मसाला अट कर रही हूं मसालों की डिटेल्स आप और प्लीज हमें बताईएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसे लगी वीडियो पसंद आई हो तो इसे जादा से जादा शेयर करें लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फो वाचिंग